दर्शन सिंग जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार सर हमरा सवाल है जी एक बजोर्ग है 75 येर के जी उनको प्रोस्टेट की प्रोब्लम आगदूदों की और दूसरा सवाल मेरा जै है एक म्रीज है उनका बाई पास हुआ है जी और चारम हीने हो चुके हैं और खोन पतले की दबाई चल रही है क्या उनको सिर्का दे सकते हैं अपरेशन को चारम हीने हो चुके हैं अच्छा पहले वाला जो सवाल था आपका उनको प्रोस्टेट में क्या परिशानी पिशाब तकलीफ से आता है जलन होती है एक तो जी दूसरा बार बार आता है थोड़ा थोड़ा जिनको भी प्रोस्टेट की ऐसी तकलीफ है जो आपके 75 साला बुजर्ग को है तो उनके लिए एक अच्छा नुस्खा है वालना यह बात आपरेशन तक चली जाती है कि देखिये सौ ग्राम अलची लीजीए हो सके तो हलका सा भूल कर इसका पाइडर बना ले और सौ ग्राम लज बनती 100 ग्राम अल्सी 100 ग्राम लाजवंती इन दोनों को मिक्स करके पौडर बना लें और इसका एक चब मच दूद्या पानी में मिलाएं और जब ये पानी को पी ले तो इसमें एक चुटकी गौन चिलगोजा मिला लें इदिघ portfolio लें चिलगोजा लग रेंए वह भी 100 ग्राम लेंख लेकिन अलग रखैंए एक चुटकी गौन चिलगोजा मिला लें और ये एक खुराक रोजाना ये दो बार दो खुराक करके ले सकते हैं खुन्हे के बात खाने लगा ताल लेने से उनकी परिशानी हल हो सकते है इस उमर में ना अपरिशन करा सकते हैं ना बहुत तेज दवाएं दे सकते हैं इस धीरे धीरे उनके परिशानी का हल कर सकते हैं दूसरा सवाल था दूसरा सवाल है कि बाइपास सरज्जरी हुई retain हूई है तो यह सरजरी की नवबत नहीं आती है अब लेंगे तो दोबारा सरजरी की नवबत नहीं आएगी इस सिरका जो मैं अक्तर बताता हूं कलोंजी का यह जैतुन का असली सिरका लें और दो चमच पाने में मिलाकर एक चुटकी खाने का सोड़ा उसमें डाल दें और पीलिया करें दिन में एक बार या दो बार आपको ये दुबारा सब नौबत नहीं आएगी जो आ चुकी है और फिर दूसरे वाल और दूसरी नस्व में चर्बी बरती है फिर दो चार साल बार फिर वही तकलीफ होती है कहां तक आद भी इतने पैसे खर्च करें और इतना तकलीफ उठाए तकलीफ बहुत है तो ये ले सकते हैं आप एक खुराक ये दो खुराक कुछ दिन बाद आपके खुन पतला करने की दवाएं भी छूट जाएगी और ये आप लिया करें कभी-कभी पिर अभी तो लगाता है लें पिर साल में एक-दो महीने लिया करें तो आप हमेशा हमेशा तंदरुस रह सकते हैं ततीश कुमार जी स्वागत है आपका मुझे इसकीन में दिक्कत है मेरे हातों में सुजन है और चंबडी खराब होगी एज कितनी है आपकी मेरी एज है जी अड़तारीश कुर्स ठीक है सार अधिक निश्वा तो है आपक स्कीन के लिए और चंबडी की खराबी के लिए आप बना लें वो और इस्तमाल करें तीन-चार महीने लगतार अलसी तो यूपी वाले जानते ही हैं अलसी क्या होती है अलसी खरीद ले तो 400 ग्राम अलसी और क्योंकि उसमें कंकर पत्थर भी मिले होते हैं बारिक बारिक तो उन्हें साफ करके अलसी तीन-चार सो ग्राम खरीद कर और हलका सा भूल कर पॉडर बना कर रख लें हलका सा भूलना ज्यादा नहीं अब ये अलसी आपको एक चम्मच खाना है सुबह खाली पेट और एक ये दो गिलास पानी लें उसमें एक चुटकी खाने का सोड़ा जो आपके किचन में मीठा सोड़ा कहलाता है एक चुटकी खाने का सोड़ा मिला है और एक चुटकी नमक जैतुन नमक जैतुन असली नहीं ये नकली बहुत मिलता है काने का सोड़ा और अलसी तो आप आसानी से असली ले सकते हैं लेकिन नमक जैतुन नकली बहुत मिलता है ये एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिलाएं, एक गिलास ये दो गिलास और एक चुटकी खाने का सोडा मिलाएं, इस पानी से एक चम्मच अलसी खा लिया करें, रोजाना एक बार या दो बार खाने से पहले बाद में भी ले सकते हैं अगर दुद पड़े तो, या अब लगा जाएं, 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 वो किस लिए होता है सर, और दूबला पता भी, आठ साल का बच्चा मेरा, और एक सावाल है सर, मेरे बहन का ESR बढ़ा हुआ है, बोले सर, क्या वज़े होती है सर, हो क्या लेना इसर, ESR बढ़ा हुआ है, ठीक है मुझे एसर में नमक जैतून और अलसी का पौडर है, अलसी को हलका सा भूल कर इसका पौडर आदा चम्मच या एक चम्मच खाएं और एक चुटकी नमक जैतून दें, तो इनका ESR कंटॉल हो सकता है, और इसका कंटॉल होना ज़रूरी नहीं, तो हम हमारे इंफेक्शन बहुत ज्यादा हो जाते हैं, और बच्चे को जिसको चिकन पॉक हुआ है, तो खास तोर पर उसको सब्जाएं और आप भी कहार लखें कि खुजाना नहीं है, अगर कहीं दाने हैं और लाल हो या काले हो, तो इसे सैला ले, अचा पानी न डाले, तेल लगा ले, नारियल का तेल लगा ले, सैला लिया करें, तो कुझली तो दूर होगी, और एक-दो दिन और रहेंगे, फिर ये अपना जड़ जाएंगे, और आपका बच्चा अच्छा होने वाला है, मुनक्का और हुबकला दें, मुनक्का वो होता है, जिसमें बीज होता है, किश्मिश जैसा होता है, लेकि उसमें बीज होता है, उसे मुनक्का कहते है, मुनक्का करने के नियुकर बंद करें और देशी घी में तल के बच्चे को खिलाएं और रोजाना जितना भी खाचा के खाने दे इससे उसका ये चिकन पॉस की बीमारी अच्छी होना मुंपीन है अरण आशी से मुहममद जी स्वागत है आपका इसलाम आलेकुम आपकें शीया आपकें आपकें आपकेंट हुआ है उसमें पी कभी गवराग शुक्ति एप तूर रिंच अनलीया को जले में कीचा हो चाए जो एक बुझर वे अर्जुन की चाल एक से दो चुटकी रोजाना यूस्फ हो सकती है एक बार में और दो बार तक इस्तेमाल कर सकते हैं अर्जुन की चाल को उबाल के भी पिया जाता है तो क्वांटिटी का ख्यार लखें वक्त बहुत कम है और आप याद रखें कि आपने जो दिल में रगों में आपके कॉलिस्टॉल यानि चर्बी जम गई थी वो एक नाली है जिसको आपने बारीक सा खुलवाया है अभी वो नाली साफ नहीं है तो आप उस नाली को पिखलने के लिए और वो नाली दोबारा बंद ना हो दिल की रगें दोबारा बंद ना हो उसके लिए नमक, जैतून असली एक चुटकी और खाने का सोडा एक चुटकी बिल में दो बार पिया करें नथे में मिलाकर खाने से पहले और बाद मैं दोनों वक्तों में पिया जा सकता है, आपको फायदा बम की. सक्षेना जी हमारे साथ स्वागत है आपका ने मसकाइद जी, नमसकाइद द्चेया ही अगें सा द्जरी, अधाब ये वोऩर भाधा आप कितना बड़ी बताई है पाँच में की बूली उनों नहीं कोशिश कर लिजे एक नुसका पांच दिल ले पत्री अभी छोटी है शायद निकल जाया बड़ी पत्री निकलना मुश्किल होता है तो एक नुसका आप नोट कर ले और वो नुसका यह है कि असली जैतून का सिर्का और असली जैतून का तेल तो दीकिन नकली की भरमार है जहां से देंगे वो नकली दे देंगे आप तो पहचान नी पाएंगे त असली जैतून का सिर्का असली जैतून का तेल तीन चमज जैतून का सिर्का तीन चमज जैतून का तेल दो गिलास पानी में मिला दें और इसको आप पी लें सुबा निहार मूँ बस एखुराक और यह खुराक आप सिर्फ पांच दिन तक ले सकते हैं अगर उस पत्री को न करना होगा तो किसी भी दिन निकल सकती है एक दिन में भी निकल सकती है पांच दिन में भी आप इसे कोशिश करने नहीं तो फिर आखरी इलाज तो आपरेशन ही होता है